नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो Russian oil का जो दाम है वो 60 डॉलर पर बैरल से बढ़ चुका है और ये काफी बड़ी बात है because आज से लगभग 6-7 महीने पहले की बात है, जी सेवन कंट्रीज के द्वारा Russian oil के प्राइस के ऊपर एक कैपिंग लगा दी गई थी जिसको कि 60 डॉलर प्रति बैरल रखा गया था। उसमें उन्होंने ये कहा था कि अगर Russian oil इससे महंगे दाम पे बिकता है तो अगर कोई भी और कंट्री है वो इसको खरीदने का प्रयास करती है तो उसके ऊपर भी इन सैंक्शंस को हम लोग लगा पाएंगे। और यही इसका जो प्रॉब्लम है वो अब india के ऊपर आने वाला है because India पिछले काफी लंबे टाइम से ऑलमोस्ट 8 से 10 महीनों से बहुत भारी मात्रा में Russian oil को परचेस कर रहा है। In fact India has become the largest buyer of Russian oil and क्योंकि 60 डॉलर पर बैरल के प्राइस कैप को क्रॉस करने के बाद अब india के पास पेमेंट करने की ऑप्शंस नहीं बची हैं, तो कहीं ना कहीं india की जो एनर्जी सिक्योरिटी है वो काफी ज्यादा खतरे में आ चुकी है। इनफैक्ट india के करीबी दोस्त uae ने भी भारत को साफ-साफ इनकार कर दिया है कि हम लोग dirham में आपको पेमेंट करने नहीं दे सकते हैं। आप लोग यहां पे देख पाएंगे ये वाली जो खबरें हैं पिछले एक दो दिनों में ही सामने आई हैं। Russia's flagship crude oil surpasses G seven price cap for the first time. पिछले 7 मंथ्स में ये पहली बार देखने को मिला है कि 60 डॉलर का जो थ्रेशोल्ड था वो बेसिकली सरपास कर दिया गया है। एंड जैसे ही इस थ्रेशोल्ड को सरपास किया गया है india एकदम से काफी ज्यादा खतरे में आ चुका है because India payments कैसे करेगा ये काफी कठिन हो चुका है। ये हिंदू बिजनेस लाइन की आप खबर भी देख पाएंगे, dollar payment is no longer possible, Moscow is not keen on rupee settlement और साथ ही में uae के जो बैंक्स हैं वो भी सपोर्ट करने के लिए रेडी नहीं हो रहे हैं। और इसी के लिए india का जो पूरा का पूरा पेमेंट का सिचुएशन है रशिया के साथ वो काफी ज्यादा एक तरीके से कॉम्प्लेक्सिटीज फेस कर रहा है, जिसकी वजह से आगे बढ़ करके india की जो एनर्जी सिक्योरिटी है वो खतरे में आ सकती है। बात करेंगे इसी पूरी चीज के बारे में, ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि uae आखिरकार dirham में पेमेंट्स करने के लिए अलाउ क्यों नहीं कर रहा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के पीडीएफ्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों बताना चाहूंगा, एक ही दिन बचा है और कल से यानी कि सोमवार से आपका नेक्स्ट उड़ान बैच शुरू होने वाला है for UPSC civil services examination, जिसमें कि आपको 900 से भी अधिक घंटे की क्लासेस अवेलेबल करवाई जाएंगी, प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज अवेलेबल करवाई जाएंगी और साथ ही में आपकी अगर प्रीलिम्स क्लियर होता है तो मेंस की मेंटोरशिप, मेंस क्लियर होता है तो interview guidance programme completely free of cost available करवाया जाएगा। ये पूरा का पूरा कोर्स आपको सबसे अफोर्डेबल दाम में अवेलेबल हो रहा है in only and only eight thousand rupees, specially अगर आप लोग मेरा कूपन कोड ANIUPSC इस्तेमाल करते हैं। इसी बैच में आपके लिए मैं ज्योग्राफी और साथ में साइंस एंड टेक के दोनों ही कोर्सेज मैं ही लेने वाला हूं, तो अगर आपने एनरोल नहीं किया है जल्दी से जाइए और इस बैच में एनरोल कर लीजिए। कोई भी क्लास को आप लाइव ही देखिए सो that आप अपनी डाउट्स को भी लाइव क्लासेस में रिजॉल्व करवा सकें। इसके अलावा दोस्तों हमने ज्योग्राफी ऑप्शनल के बैच को भी लॉन्च किया है और उसमें आप जीएस और ज्योग्राफी ऑप्शनल को कंबाइन करके ले सकते हैं only and only at fifteen thousand rupees अगर आप लोग दोनों चीजों को कंबाइन करके लेते हैं। इसमें भी एनरोल करते time you can use my coupon code ANIUPSC so that आपको यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। आगे बढ़ने से पहले ये भी बताना चाहूंगा कि हमारे वीडियो को अगर आप पसंद करते हैं तो इसको जरूर लाइक कीजिए और इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए सो that ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंच सके। ऑल राइट, सो आपको याद करवा दूं, पिछले साल दिसंबर 3 2022 की बात है, जी सेवन का जो संगठन है उसने बहुत ज्यादा विचार विमर्श करने के बाद 60 डॉलर पर बैरल का जो प्राइस कैप था इसको फाइनलाइज किया था फॉर दी Russian oil. इन्होंने साथ में बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को लगाया था कि कोई भी कंट्री अगर 60 डॉलर से ज्यादा रशिया को उसके ऑयल खरीदने के लिए पैसा दे रही है तो उस केस में उस कंट्री के ऊपर भी सैंक्शंस को लगाया जाएगा, और अगर कोई भी कंट्री ऐसा करती भी है तो ये चीज तय है कि वो वाली कंट्री यूएस डॉलर्स में या फिर इवन जो यूरोपियन यूनियन की करेंसी यूरो है उसमें ये वाली पेमेंट को नहीं कर पाएगा। लेकिन अब हमने देखा कि फाइनली जुलाई के महीने में आकर के जो रशिया का ऑयल है उसका 60 डॉलर पर बैरल का जो प्राइस कैप है वो ब्रेक हो चुका है। Russian Urals oil jumped two to three dollars. अभी जस्ट थर्सडे की ही बात है कि इसका जो प्राइस था रशिया को जो यूराल ऑयल है जो कि सबसे ज्यादा बिकने वाला तेल है, जो कि इनफैक्ट सबसे ज्यादा इंडिया के द्वारा भी इंपोर्ट होने वाला तेल, यही वाला यूराल ग्रेड ऑयल है, जिसमें सडन एक स्पाइक देखने को मिला और उसका जो प्राइस है वो 60 डॉलर पर बैरल से एकदम से बढ़ चुका है। इसके जो प्राइजेस हैं ये बहुत सारे पोर्ट्स में भी देखने को मिले जहां पर ये जिन जिन पोर्ट्स में ये वाले ऑयल की लोडिंग हो रही थी from the Baltic ports and साथ में जो ब्लैक सी के पोर्ट्स हैं वहां पर भी देखने को मिला कि इसका जो प्राइस है ये 62.22 पर barrel on Thursday and 63.22 पर barrel on Thursday at the Black Sea port देखने को मिला था, जो कि क्लियरली बताता है कि अब इसका जो बेस प्राइस है, जिसमें हम लोग शिपिंग कॉस्ट, इंश्योरेंस कॉस्ट उन सबको नहीं जोड़ रहे हैं, जो इसका बेस प्राइस है वो 60 डॉलर को ब्रीच कर चुका है। डायरेक्टली इसका जो इंपैक्ट है वो इंडिया के ऊपर आता है, बिकॉज अब एक चीज तय है कि इंडिया ना तो यूएस डॉलर्स में पे कर पाएगा, ना ही यूरोपियन यूनियन की करेंसी यूरो में पे कर पाएगा। और साथ ही में यहां पे जो दूसरी करेंसी जिसको रशिया लेने में इंटरेस्टेड है वो है चाइना की करेंसी चाइनीज युआन। लेकिन वहां पे प्रॉब्लम क्या आती है कि Indian government is not allowing to pay for Russian oil in the Chinese yuan. ये आज की बात नहीं है, पिछले 3-4 महीने से इंडिया ने इस चीज को कहा था कि हम लोग foreign trade settlement Chinese yuan में इस चीज को डिस्करेज करते हैं, इस चीज के फेवर में हम लोग नहीं हैं। इनफैक्ट यहां पर एक ऑफिशियल के द्वारा भी सेम बात कही गई है, they have said paying in dollars is no more an option for India since Russian Ural is now breaching the 60 dollar price cap. साथ ही में Chinese yuan payments would work well for Russia, लेकिन government is not willing to authorise PSUs because government ये नहीं चाहती कि कम से कम भारत की वजह से तो जो चाइना की करेंसी है वो ज्यादा स्ट्रेंथन नहीं होनी चाहिए।
उसके बाद जो एक और विकल्प बनता था वो था uae की करेंसी, जिसको हम dirham के नाम से जानते हैं। लेकिन वहां पर भी एक बड़ी प्रॉब्लम आ गई है कि uae के जो बैंक्स हैं they are not willing to support India for payment in dirhams. इसमें क्या हो रहा है कि असल में uae काफी लंबे अरसे से FATF financial action task force की ग्रे लिस्ट में उसको डाल दिया गया था। जस्ट आज से 10 दिन पहले की बात है, 7 जुलाई को uae का FATF का रिव्यू हुआ था, जिसमें कि FATF ने ये तो कहा कि uae ने काफी प्रोग्रेस किया है, लेकिन उसके बावजूद भी, प्रोग्रेस होने के बावजूद भी uae को FATF के द्वारा ग्रे लिस्ट में ही रखा गया है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे UAE remains on FATF grey list but has made significant progress in addressing the AML issues. और uae ने साफ-साफ ये बोल दिया है कि हम लोग किसी भी ऐसी ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व नहीं होना चाहते हैं जिसके ऊपर हम, जिससे कि हमारे ऊपर स्क्रूटनी बढ़े, जिससे कि हम लोग, अ, FATF की नजरों में आए, और इसीलिए हम लोग भी uae dirhams का इस्तेमाल अलाउ नहीं कर सकते हैं for the Indo Russian oil trade, because वैसे भी Russian oil के ऊपर जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा सैंक्शंस लगा दिए गए हैं। तो ये जो विकल्प बना था ये भी विकल्प एक तरीके से खत्म हो चुका है। Fourth and final, that is your rupee rouble mechanism. ये आप जानते ही हैं कि इसको लेकर कोशिशें तो बहुत हुई हैं, लेकिन ये मटेरियलाइज नहीं कर पाया है। इसको लेकर india ने बहुत पुश किया, लेकिन रशिया खुद ही इसमें इंटरेस्टेड नहीं है। इनफैक्ट रशिया तो काफी लंबे अरसे से ये कहता आ रहा है कि हमारे पास तो बहुत सारा इंडियन रुपी जो है वो पड़ा हुआ है, हम उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं और हम इस चीज से काफी नाखुश भी हैं। यहां पर भी आप देख पाएंगे Russia says it has billions of Indian rupees that it can not use. In fact India ने अपनी बहुत सारी जो डिफेंस की परचेजेस हैं उसके लिए इंडियन रुपी में ही पेमेंट्स करी है। india ने रशिया को यह भी विकल्प दिया कि जो पैसा हम लोग आपको दे रहे हैं उसको आप अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दीजिए, स्टॉक मार्केट्स में इन्वेस्ट कर दीजिए, लेकिन रशिया वो चीज करने को भी इंटरेस्टेड नहीं है। सारे के सारे विकल्प जो भी हमने दिए हैं रशिया उसमें इंटरेस्टेड नहीं है। और ओवरऑल रशिया कहता है कि रुपी रूबल मैकेनिज्म मेरे लिए बहुत फायदेमंद नहीं है, because india के जो इंपोर्ट्स हैं रशिया से वो तो बहुत ज्यादा है, लेकिन india के जो एक्सपोर्ट्स हैं रशिया को वो बहुत ही कम है, तो हम लोग के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद ये साबित नहीं होने वाला है। सो ऑल इन ऑल इस चीज का पूरा का पूरा नुकसान जो है वो फिलहाल india को देखने को मिल रहा है। और ये नुकसान इसलिए भी बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है because india आज एक ऐसी स्टेज पे खड़ा है जिसमें कि हमारा जो मैक्सिमम इंपोर्ट है वो रशिया से ही होता है। पिछले दो महीने का जो डेटा है, अप्रैल मई 2023 का जो latest data commerce and industry ministry के द्वारा दिया गया है, रशिया से मंगवाए वाला, मंगवाए जाने वाला जो टोटल क्रूड ऑयल का इंपोर्ट है वो साढ़े आठ बिलियन डॉलर पे खड़ा है। वहीं पे हमारे जो ट्रेडिशनल सप्लायर्स थे इराक और सऊदी अरेबिया, वहां से हमने साढ़े चार बिलियन एंड चार बिलियन डॉलर के आसपास का ही तेल है जो कि इंडिविजुअली इन कंट्री से मंगवाया है। इनफैक्ट आठ लगातार महीने हो चुके हैं Russia continues to be the single largest supplier of crude oil और india का जितना भी कच्चा तेल मंगवाया गया है उसमें 42 परसेंट के आसपास का जो योगदान है वो Russian oil के ही द्वारा दिया गया है। ऐसे आपने बहुत सारे चार्ट्स देखे भी होंगे कि मार्च में 33.8 परसेंट हमारा ऑयल रशिया से आ रहा था, अभी 36.4 परसेंट अप्रैल में आ रहा है। मई में हमने फिर से एक नया आंकड़ा टच किया है, ऑलमोस्ट 40 परसेंट पे पहुंच चुका है। तो ये ग्रोथ हमें कंसिस्टेंटली देखने को मिल रही है। सो, सबसे बड़ा इंपैक्ट भी इस पूरी की पूरी चीज का भारत के ऊपर ही पड़ेगा क्योंकि पेमेंट की जो क्राइसिस है वो काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। ऑब्वियसली कुछ ना कुछ विन विन सोल्यूशन निकालना पड़ेगा because अभी तक जो व्यापार चल रहा था उससे केवल भारत का ही नहीं बल्कि रशिया को भी काफी फायदा हो रहा था। रशिया की भी इकोनॉमी एक तरीके से सस्टेन कर पा रही थी because India भारी मात्रा में तेल को खरीद रहा था। देखते हैं दोनों कंट्रीज आपस में क्या इस चीज का सोल्यूशन निकालती हैं, लेकिन एक चीज तय है कि india रशिया को जो अपनी आपसी पेमेंट क्राइसिस है उसको जल्द से जल्द रिजॉल्व करना पड़ेगा। आपकी क्या राय है हमें डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूंगा कि हमारा मच अवेटेड जो pathfinder का बोध बैच है यूपीएससी के लिए वो लॉन्च हो चुका है पंद्रह जुलाई को। अगर आपने इसमें एनरोल नहीं किया है अभी भी जाकर के एनरोल कर सकते हैं, कुछ ही क्लासेस हुई हैं और आप अपनी हिंदी माध्यम से भी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। ये भी आपको मात्र आठ हजार में अवेलेबल करवाया गया है। Using the coupon code ANIUPSC आपको यहाँ पे डिस्काउंट्स अवेलेबल हो जाएंगे। बाकी ज्योग्राफी ऑप्शन के साथ अब हमने पीएसआईआर के ऑप्शन को भी अनाउंस कर दिया है, इसको भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं जो कि पंद्रह अगस्त से शुरू होने वाला है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.